नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है पौधों का महत्व। पौधों का महत्व, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे पौधों का महत्व क्या होता है, पौधों की क्या इम्पोर्टेंस होती है। वैसे तो दोस्तों हम सब जानते हैं कि पौधों के बहुत सारे महत्व हैं हमारे जीवन में। पौधे बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं हमारे जीवन को बनाए रखने के लिए। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि पौधे का सबसे पहला महत्व क्या होता है। तो जो ये प्लांट होते हैं ये हवा को, एयर को प्यूरिफाई करते हैं, शुद्ध करते हैं, ठीक है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट काम होता है। और ये वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा को क्या करते हैं, बढ़ाते हैं, इंक्रीज़ कर देते हैं। और ये पौधे जो होते हैं ये हमारे जीवन के लिए आवश्यक होते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, प्रकृति में एक संतुलन बना के रखने का काम करते हैं, बैलेंस बना के रखने का काम करते हैं, जिसकी वजह से हम और आप जिंदा हैं, ठीक है। दूसरा क्या बोल सकते हैं कि पौधे पौधे क्या करते हैं, पौधे मृदा क्षरण को क्या करते हैं, रोकते हैं, ठीक है। पौधे क्या करते हैं, मृदा क्षरण को रोकते हैं। और मृदा की जो उर्वरा शक्ति होती है, फर्टिलिटी पावर होती है, उसको क्या करते हैं, इंक्रीज करने का काम करते हैं। और क्या करते हैं, और इनके क्या काम होते हैं, तो ये वातावरण में सौंदर्यता को सौंदर्यता को बढ़ाने में सहायक होते हैं, ठीक है। और अगर हम मरुद्भिद पौधों की, मतलब मरुस्थल वाले पौधों की बात करें तो आप लोग को पता है कि कौन-कौन से होते हैं। एक तो कैक्टस होता है, एक होता है यूफोर्बिया, है ना, और एक होता है एकासिया, ठीक है। तो ये सब भी क्या करते हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पौधे होते हैं और इनका भी अपना प्रकृति में एक महत्व है, ठीक है। तो ये हो गए हो गई पौधे पौधों के महत्व की बात, ठीक है। और हम जान लेते हैं कि कुछ पौधों के बारे में विशेष प्रकार के, जैसे हम अगर अनाज और अगर दालों की बात करते हैं अनाज और दाल की अगर बात करते हैं तो इसमें क्या आ जाते हैं? अनाज में आप सभी लोग को पता है कि अनाज में क्या आ जाता है। अनाज में आ जाता है गेहूँ, चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का, है ना। और अगर हम बात करते हैं दालों की, तो दालों में क्या क्या आ जाता है? तो दालों में आ जाते हैं मटर, चना, अरहर, मूंग, मसूर इत्यादि। ठीक है, तो ये आ गया दाल में। इसी प्रकार से अगर हम सब्जियों की बात करें, सब्जियां जो होती हैं, सब्जियों में क्या, अगर सब्जियों में कुछ कैटेगरी बटी होती है, जैसे अगर हम जड़ वाली सब्जियों की बात करें तो जड़ में आ जाता है मूली, गाजर, मूली, गाजर, चुकंदर, शलजम इत्यादि। ठीक है, और अगर हम तना की बात करते हैं तो तना में आ जाता है आलू, अरबी, अदरक इत्यादि। ठीक है, तो ये तना में आ जाता है। अगर हम पत्ती की बात करें तो पत्ती में क्या क्या आ जाता है? जैसे पालक हो गया, बथुआ हो गया, मेथी, सरसों। तो ये सारी चीज़ें किसमें आ जाती है? पत्ती वाली सब्जियों में। अगर हम फूल की बात करें तो फूल में सबको पता है फेमस चीज़ है, क्या है? फूल गोभी। ठीक है, और अगर हम फल की बात करें तो फल वाली सब्जियां का क्या क्या होती हैं? तो एक होती है तरोई, भिंडी और टमाटर। तो ये फल वाली सब्जियों में आते हैं। ठीक है, ये हो गई सब्जी के बारे में जानकारी। अब इसी प्रकार से अगर हम खाद्य तेल की बात करें तो बीजों से बीजों से क्या क्या बनते हैं? जैसे कौन कौन से ऐसे तेल हैं जो बीजों से निकल, जैसे बीजों से निकलते हैं। जैसे तिल की बात करें, बीज से मिलेगा सरसों, बीज से मिलता है। और अगर हम मूंगफली की बात करें तो ये भी किससे मिलता है? बीज से मिलता है। ठीक है, और अगर हम फूल से जो तेल निकलते हैं उनकी बात करें तो फूलों से क्या मिल जाता है? चमेली, चमेली, गुलाब, है ना, ये ये फूल ऐसे हैं जिनसे क्या मिल जाता है, खाद्य तेल मिल जाता है। और अगर हम फल की बात करें तो फल में क्या आ जाएगा, नारियल। नारियल एक फल है और इसका भी तेल मिलता है। और अगली चीज़ अगर हम पेय पदार्थ की बात करते हैं तो पेय पदार्थ में क्या आ जाता है, जैसे सभी लोग को पता है चाय, कहवा, कोको, है ना, इन सब का नाम आपने सुना है। तो ये सब किसमें आता है, पेय पदार्थ में आ जाता है। अब अगर हम बात करते हैं रेशेदार पदार्थ की, तो रेशेदार पदार्थ में क्या क्या आ जाता है, कपास, जूट, सन, ये सारी चीज़ें किसमें आ जाती है, रेशेदार पदार्थ में। अब हम कुछ औषधियों की बात कर लेते हैं जो कि पौधों से मिलती हैं। जैसे कि अगर हम बात करते हैं, का नाम आपने सुना होगा, पेनिसिलियम। तो पेनिसिलियम जो होता है ये किससे मिलता है, एक कवक से मिलता है, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम एट्रोपिन की बात करें, एट्रोपिन जो होता है किससे मिलता है, बेलाडोना से। और अगर हम कुनैन की बात करते हैं, अगर हम कुनैन की बात करते हैं तो कुनैन किससे मिलता है, सिनकोना से, ठीक है। और अगर हम मार्फिन की बात करें तो मार्फिन किससे मिलता है, ये मिलता है अफीम से। और ईसबगोल जो होता है ये ईसबगोल से ही मिलता है, ठीक है। तो ये हमने कुछ ज़रूरी औषधीय पौधों के बारे में देख लिया और कई तरह के पौधे देखे, जैसे हमने अनाज देख लिया, अनाज देख लिया हमने, अनाज में हमने अनाज, दालें देख लिया, ठीक है। और हमने सब्जियों में जड़, तना, पत्ती, फूल, पत्ती, फूल, फल, ये सारी चीज़ें देख ली। खाद्य तेल में हमने बीजों से निकलने वाले फूलों से और फलों से सब हर तरह के तेलों के बारे में देख लिया, पेय पदार्थ देख लिए, रेशेदार पदार्थ देख लिए, औषधियाँ देख ली जो पौधों से मिलती हैं, ठीक है। तो ये आज का वीडियो इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। और अगर आगे भी आप मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ साइड के बेल आइकॉन पर क्लिक कर दीजिए। Thank you.